तो चलिए शुरू करते हैं acetate ion के लिए test. acetate ion एक anion है और anion का test करने के लिए पहले हम डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड test करते हैं। अगर dilute sulphuric acid test negative आता है तो हम फिर आगे कंसनट्रेट सल्फ्यूरिक एसिड test करते हैं। तो पहले salt लीजिए एक test ट्यूब में, ये हमने salt ले लिया और salt लेने के बाद इसमें डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड ऐड करते हैं। ज़्यादा एसिड नहीं ऐड करना है, बस एक दो एम एल। कोई स्मेल नहीं आ रही है इसमें। इसको थोड़ा वार्म करके देखते हैं। वार्म करने में भी कोई स्मेल नहीं आ रही है तो इसको हम थ्रो कर देते हैं। इससे हमें कोई ऑब्जर्वेशन नहीं मिला। Salt plus dilute H two S O four, no observation. जब dilute H two S O four के साथ कोई स्मेल या गैस नहीं मिलती है तो हम आगे बढ़ जाते हैं और हम कंसंट्रेट H two S O four के साथ में test करते हैं। salt लेते हैं, salt लीजिए और salt में कंसंट्रेट सल्फ्यूरिक एसिड ऐड करते हैं। ये कंसंट्रेट सल्फ्यूरिक एसिड बहुत ही ध्यान से ऐड कीजिए, तीन चार drop. Smell, no smell, in fact बहुत हल्की सी एसिटिक एसिड की स्मेल मिलती है। इसको वार्म करके देखते हैं। अब हमें बहुत ही क्लियर विनेगर की स्मेल आ रही है। एक्चुअली जब सल्फ्यूरिक एसिड हम ऐड करते हैं तो सल्फ्यूरिक एसिड डिकम्पोज कर देता है acetate आयंस को एसिटिक एसिड में, और वार्म करने पर उसके वेपर्स हमें बहुत आराम से स्मेल हो जाते हैं। तो कंसंट्रेट सल्फ्यूरिक एसिड का test करने से हमें पता चल गया इसमें acetate ion हो सकते हैं। अब हम acetate ion के लिए test करेंगे। तो इसके लिए तो इसके लिए वॉच ग्लास में salt ले लीजिए और जितना salt ले लेंगे उतना ही सॉलिड ऑक्सैलिक एसिड लेना है। सॉलिड ऑक्सैलिक एसिड उतना ही ले लिया। इसमें दो तीन ड्रॉप वाटर ऐड करेंगे, टैप वाटर ऐड कर दीजिए सीधा, और उसके बाद उसे उसका पेस्ट बना लीजिए रब करके उसी में, और रब करके आप स्मेल कीजिए। रब करके जब इस, हम स्मेल करेंगे तो हमें बिल्कुल साफ विनेगर की स्मेल आएगी। एसिटिक एसिड स्मेल जो पहले आ रही थी वो इंटेंसिफाई हो जाएगी। ठीक है, तो यानी कि acetate आयंस आर प्रेजेंट। इसमें भी वही होता है, ऑक्सैलिक एसिड जो है वो acetate आयंस को एसिटिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है। और इसके बाद हम confirmatory test करेंगे। confirmatory test करने के लिए एक test ट्यूब लीजिए। test ट्यूब में salt को और उसमें थोड़ा सा वाटर ऐड करके उसे डिज़ोल्व कर लीजिए। अगर lead acetate है तो जैसे ही आप टैप वाटर में डिज़ोल्व करेंगे तो ये वाइट कलर का सॉल्यूशन हो जाएगा। अगर डिस्टिल वाटर में बनाएँगे तो वैसे ही कलरलेस रहेगा, लेकिन टैप वाटर में वो वाइट हो जाएगा। और इसमें न्यूट्रल फेरिक क्लोराइड ऐड करना है। क्या? Neutral ferric chloride. Neutral ferric chloride आप ऐड करेंगे तो सोल्यूशन आपका ऐसा दिखेगा, लेकिन जब इसमें प्रेसिपिटेट इसका नीचे बैठ जाएगा तो आपको डीप रेड कलर का सोल्यूशन दिखेगा। प्रेसिपिटेट नहीं देखना है, आपको सोल्यूशन देखना है डीप रेड कलर। अगर ऐसा डीप रेड कलर आता है तो यानी कि acetate ion is confirmed. तो ये था confirmatory test acetate ion के लिए।